hema malini और अमिताभ बच्चन ने फिल्म बागवान में एक बूढ़े माँ बाप का रोल निभाया था। इस फिल्म में दिखाया गया था कि हेमा और अमिताभ के नालायक बेटे और नकचढ़ी बहुएं उनका ध्यान नहीं रखते हैं और उनके इमोशन का ख्याल किए बिना उन्हें अलग-अलग कर देते हैं। यह फिल्म तो सुपरहिट रही थी, लेकिन इसमें उनके बुरे बेटों का रोल निभाने वाले एक्टर्स को दर्शकों ने खूब भला बुरा कहा और उनके बेटे अमन वर्मा और साहिल चड्ढा ने कहा कि बागवान की रिलीज के बाद उनकी ज़िंदगी ही बदल गई और आज भी बुजुर्ग लोग बागवान फिल्म में अपने माँ-बाप के साथ गलत बर्ताव करने के लिए उन्हें डांटते हैं। अमन वर्मा ने कहा कि वे इस फिल्म से पहले क्योंकि सास भी कभी बहू थी और खुलजा सिम सिम जैसे सोच कर चुके थे और उन्हें यकीन नहीं होता कि आज भी लोग इस फिल्म की बात करते हैं। लोग उनसे आज भी पूछते हैं कि अमन जी आप इतनी नालायक औलाद कैसे हो सकते हो। वहीं अमन वर्मा hema malini के साथ सेट पर काफ़ी वक्त बिताते थे।